कि वेल्कम बैक दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे किरीमा श्टार्क के बारे में इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपके इस तरीके से बेसिक लेवल से लेके हाई लेवल तक की वीडियो एडिटिंग सीख सकते हैं वो भी फ्री अपकोस्ट ये कोर्स दोस्तों आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बदा देता हूँ कि काइन माश्रो को जब आप यहाँ पर ओपन करोंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर एक option मिलेगा आपको setting पर, setting पर आप जब click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने काफी तरह के options मिल जाएंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको मिलेगा my information यहाँ पर आपको सारी details मिल जाएगी आपके बारे में उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप device capability information पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको device की capability मिल जाएगी कि आप किस तरह की वीडियो edit कर सकते हो इसके अंदर और किस तरह की वीडियो नहीं कर सकते For example कि यहाँ पे मैं 4K editing यहाँ पे कर सकता हूँ जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है उसके बाद यहाँ पे मैं कितनी layer को use कर सकता हूँ और कितनी कितनी quality में use कर सकता हूँ यह भी यहाँ पे लिखा हुआ है उसके बाद दोस्तों अगर आपके phone में फिर भी कोई problem आ जाती है तो यहाँ पे आप three dot पे क्लिक करके इसे run analyze now पे कर दें जिससे यह क्या हो जाता है एक तरीके से update हो जाता है और सही तरीके से आपको यहाँ पे information देना शुरू कर देता है उसके बाद दोस्तों हम back चले जाते हैं बैक चले जाने के बाद यहाँ पे आपके सामने एक option आएगा create new पे create new पे क्लिक करने के बाद आपके सामने काफी project खुल जाएंगे आप नीचे भी देख सकते हैं और ऊपर भी देख सकते हैं for example यह पहले वाला ratio आप देख सकते हैं तो यहाँ पे मैं सोना भाई 9 का ratio select कर लेता हूं और next कर देता हूं next करने के बाद यह साथ की साथ यहाँ पे आपकी gallery open हो जाएगी सारी की सारी यहाँ पे वीडियोस वगेरा जो आ जाएगी अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा गूर करेंगे तो यहाँ पे आपको एक option मिलेगा photo और video का अगर यहाँ पे click करेंगे तो आपके सामने दो option हो आ जाएगे एक photo और एक video का तो इस पे click करेंगे तो सभी की सभी photos यहाँ पे show होना शुरू हो जाएगी तो यहाँ पर मैं for example के लिए कोई एक वीडियो ले लेता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से देखने में कोई प्रोल्म ना हो तो for example मैंने यहाँ पर यह पर यह वीडियो जो है वो ले लिया उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टिक के आइकोन पर आप क्लिक करें तो आपका वीडियो यहाँ पर आ जाएगा और इस तरीके से सो हो जाएगा तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को प्ले करके देखना चाते हैं तो सिंपल सा प्ले के आइकोन पर क्लिक करें यह वीडियो जो है वो प्ले होना शुरू हो जाएगा और अगर आप इसे fuse करना चाहते हैं तो fuse के icon पे क्लिक करते हैं ये fuse हो जाएगा तो दोस्तों आप यहाँ पे हम बात करते हैं कि हमने यहाँ पे मालने कोई video add कर लिया फोर इजेंपल ये वाला video हमने add कर लिया और गलती से हम इसे कोई होर video add करना चाते हैं लेकिन ये वाला add हो गया तो आप इस video को यहाँ पे क्लिक करके इस तरीके से delete वाले icon पे क्लिक करके इसे delete भी कर सकते हो अगर आप से कोई गलती से कोई video delete हो गया तो यहाँ पे एक auto का icon है यानि कि reverse का icon लगा लो ये दुआरा से वो वीडियो आ जाएगा तो इस तरीके से कोई भी वीडियो या project file डिलीट हो जाती है तो आप इसे इस तरीके से recover जो है वो कर सकते हो तो इस पे आपने simple सा click करना है ये recover हो जाएगी तो दोस्तो आप यहां पे अगर आपको इसी भी part को cut करना चाहते हो तो यहां पे आपने simple सा क्या करना है वीडियो के उपर click करना है और यहां पे एक scissor का icon आएगा इस scissor वाले icon पे आपने click करना है और वीडियो को जितना भी आप आगे करोंगे उतना यह cut हो जाएगा यह आप एडवली line देख रहे होंगे इस हिसाब से cut होता जाएगा for example मैंने यहां तक cut करना है तो यह मैंने यहां तक cut कर दिया उसके बाद अगर मैंने इसका पीछे का हिंसा cut करना है तो यह पीछे का हिंसा cut हो गया सो इस तरीके से दोस्तों आप इसे cut कर सकते हैं दूसरा तरीका क्या है आप yellow वाले यह line पे जो है अगर आप click करेंगे और इसको पीछे करेंगे तो इस तरीके से भी ये cut होता जाएगा मैं आपको ये पीछे से गर के दिखा देता हूँ ये देखो same procedure आप आगे से भी cut कर सकते हो और बढ़ाव सकते हो इसको ठीक है उसके बाद दोस्तो अब हम यहाँ पर बात करेंगे project setting की यहाँ पर आपको एक setting का icon मिलेगा इस पर आपने click करना है इस पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको तेन option मिलेंगे audio, video और editing का यहाँ पर आपने editing वाले part को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना video वाले part पर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर अगर आप यहाँ पर fat video को on करेंगे video fat in starting तो यहाँ पर होगा क्या starting में आपका video जो है वो black हो जाएगा और दीरे दीरे जो है वो bright होना शुरू होगा ऐसे ही आप यहाँ पर setting में जाएं वीडियो में जाएं और end वाले को भी on कर दें तो आपका end वाला भी same ऐसे ही होगा तो आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर हम इन दोनों को कर देते हैं off तो हमारी वीडियो normal तरीके से जो है वो play होगी ऐसे ही दोस्तों आप यहाँ पर audio के अंदर भी same ऐसी procedure कर सकते हैं मैं यहाँ पर कोई एक music मालो कि मैंने यह music एड़ कर दिया यहाँ पर और यहाँ पर मैं setting पर click करता हूँ और audio को कर देता हूँ on sorry यहाँ पर हमने music जो है वो वीडियो वाला लेना होगा तो यहाँ पर मैं ले लिता हूँ वीडियो वाला कोई music तो यह वाला मैंने ले लिया तो यहाँ पर मैं setting में किया और इसको ओन किया हूँ मैंने ओ लेडि पहले मैं off करके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर हम इसे ओन कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारा जो music है वो धीरे धीरे कम होगा तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ऐसे यह होगा तो दोस्तों यह था हमारा project setting का option तो दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा transition effect for example यह video है इसके अंदर मैंने transition effects लगाने है अलग-अलग हिस्से के या फिर आप कोई भी photo बगरा है उसके अंदर आप transition effect बगरा लगाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं मैं यहाँ पर कोई photo ले लेता हूँ और इसका गाना गाना तो चलो रहने देते हैं इसको हम कर देते हैं delete तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे हम transition effect की यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफी करेंगे plus icon है simple सा आपने करना क्या है plus वले icon पर क्लिक करना है और यहाँ पर सभी की transition effect आ जाएंगे अगर यहाँ पर आपके पास comes हो रहे हैं तो कोई problem नहीं आप यहाँ पर जाके download कर सकते हैं इस वले icon पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको सारे के सारे transition effect जो हैं वो मिल जाएंगे simple सा कोई भी transition effect पर आपने click करना है और यहाँ पर download पर click करना है यह automatic जो है आपके browser के अंदर install हो जाएगा तो यहाँ पर मैं लेता हूँ कोई भी transition तो आप देख सकते हैं कि इस तरह के यहाँ पर transition बगएरा जो हैं वो मिलेंगे यह सारे के सारे transition दोस्तों आप लगा सकते हैं अपने video के अंदर और आपका video जो है वो एक number बन जाएगा या आप photo के अंदर भी लगा सकते हैं आपको कोई problem नहीं आने वाली इस तरह के से दोस्तों आप यहाँ पर transition effect जो है वो यूज कर सकते हो तो दोस्तों अब हम बात करेंगे pan and zoom animation इसमें मालू कि मैंने यहाँ पर एक photo लिया हुआ है आप यहाँ पर video भी ले सकते हैं फोटो भी ले सकते हैं कि नॉर्मल सा photo है यहाँ पर कोई भी animation नहीं है तो आपने simple सा click करना इसके उपर और यह second वाला जो आप option देख रहे हो यह है pan और zoom वाला तो यहाँ पर दोस्तों आप चाहें तो starting इसकी कुछ इस तरीके से कर सकते हैं इसे zoom करके और ending जो है जो आप इस तरीके से कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने simple सा है simple सा tick क्या icon पर कलिक करना है और मैं आपको प्लेगर के दिखाऊंगा यहाँ पर क्या है एक animation जो है तो दोस्तों आप अपनी वीडियो को कोई वीडियो रोटेट करना चाहते हैं या फिलिप करना चाहते हैं तो आपने आपने एहाँ पर क्या होगा है और for example मैंने इस वIdeo को जो है वो like करना है तो यहां पर मैं कलिक करूँगा इसका साइड जो है वो छेंज हो जाएगा इस ही तरीके से दोस्तों अगर आप निस số से रोटेट करना चाहते हैं जैसे की हम शादियों के एलबं में देखते हैं वैसे कुछ scene यहां पर create करना चाहते हैं कुछ intro बगरा है जो है वह create करना चाहते हैं तो simple से आपने करना के आपने video पे या फिर photo पे click करना है और उसके बाद यहां पर आपको clip प्रोजेक्ट को है जो डाउनलोड कर सकते हैं. सिंपल आपने करना कहा है? बस आपने यहां पर जैसे कि सैलिब्रेशन का यहां पर मिल जाएगा, आपको सैनिमेटिक एफेक्ट मिल जाएगा, कोई भी एक चूज कर लें और example में यहाँ पर celebration का चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पर हम यूज़ कर लेते हैं यह वाला और इसको आपने simply download कर लेना है download हो जाने के बाद यह automatic install हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर आपने back आना है और यहाँ पर finalist पर click करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका इहाँ पर animation जो है, वो create हो जाएगा इसी तरह केसे आप यहाँ पर traveling वाला correct कर सकते हैं या फिर यह वाला भी करेट कर सकते हैं काफी interesting है यह वाला भी ठीक है? ना, आप अपने हिसाब से कोई भी HEREाँ पर animation जो है वो text वाला जो create कर सकते हैं ये वाला आप देख सकते हैं और ये वाला ये वाला आप देख सकते हैं इस तरीके से दोस्तों आप यहां पे clip graphing जो है वो कर सकते हैं आपको कोई भी problem नहीं आने वाली अगर आप अपनी वीडियो की speed को जादा करना चाहते हैं या फिर अपनी वीडियो के अंदर slow effect डालना चाहते हैं तो simple सा आपने करना क्या है अपनी वीडियो के ओपर click करना है और यहां पर आप को speed का option मिलेगा इस पे आपने क्लिक करना है और यहां पर आप चाहें इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं इस तरीके से करके अगर आप कम करना चाहते हैं तो यहां पर आप अपनी स्पीड को जो है वो slow कर सकते हो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार प्लेगर के तो आप देख सकते हैं कि काफी slow होगी है अगर मैं इसकी speed को बढ़ाऊं इसको मैं mute कर लेता हूँ तो अब याँ को मैं प्लेगर के दिखा हूँ तो इदे को काफी जल्दी इसने उतार दिया मुकट थोड़ा सा speed को हम होर बढ़ा लेते हैं 8 गुना कर देते हैं तो यहाँ पे play करके साथ हूं काफी तेज होगी है यह तो हम normal करते हैं 4 गुना भी ज़्यादा है डाई गुना करते हैं यह देख सकते हैं यह भी काफी ज़्यादा है proper नहीं चल पा रहा दो गुना अच्छा रहेगा तो आप देख सकते हैं काफी जल्दी से ने उतारा मुकड को ऐसे ही आप speed को कम कर सकते हो यहाँ पे देख सकते हो आप इस तरीके से काफी slow motion में है जो यह उतारने लग रहा है यह सारे के सारे effect जो है दोस्तों आप अपनी इंस्ट्राग्राम रील के अंदर यूज कर सकते हो अगर आप कोई और आप यूज करते हो तो वहाँ पे भी यूज कर सकते हो fast slow fast slow बना सकते हो तो दोस्तों अगर आप अपनी वीडियो के अंदर reverse effect नि लगाना चाहते हो तो simple सा आपने वीडियो के उपर क्लिक करना है और यहाँ पे एक reverse का option मिलेगा इस पे क्लिक करना है यह आपका वीडियो यहाँ पे reverse होना शुरू हो जाएगा उसके बाद होगा क्या कि अगर आप आगे आ रहे हो तो पीछे चलना शुरू हो जाएँगे मतलब कि इस तरीके से reverse effect जो है वो create होगा मैं आपको play करके दिखाता हूँ जैसे कि यह बंदा आगे जाना चाहिए था लेकिन यहाँ पे क्या होगा मैं आपको play करके दिखाऊँगा यह देखो यह reverse होना शुरू होगी तो इस तरीके से दोस्तों आप अपनी वीडियो के अंदर यह reverse effect जो है वो create कर सकते हो तो दोस्तों इस section में मैं आपको बताऊँगा कि color grading कैसे करनी है तो simple way पैसाता हूँ मैं पहले आपने layer पे click करना है और यहाँ पे effect में जाना है और यहाँ पे यह जोपड़ी पे click करना है जोपड़ी पे click करने के बाद यहाँ पे आपको color पे click करना है और यहाँ पे नीचे जाना है नीचे जाने के बाद auto hdr पे click करना है और इसे download करने है और download हो जाने के बाद इस पे click करना है और इसे ले लेना है यहां पर आप देशकते हो जमीन आसमान का फर्क जो है यहांपर आपको दिखने लग गया होगा अगर यहांपर आप बैक जाएंगे और सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इसको बढ़ाएंगे तो यह हो ओर जादा रट हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप color grading कर सकते हो अगर आपके पास premium version नहीं है तो कोई बात नहीं हम इसे delete कर देते हैं आपने video पे click करना है और उसके बाद यहाँ पे adjustment में जाना है और यहाँ पे आप थोड़ा सा structure को बढ़ा दो इस तरीके से इसको तो हम चलो कम ही कर देते हैं इतना रहेगा shadow आप यहाँ पे बढ़ा दो या कम कर दो आप अपने according यहाँ पे कर सकते हो इस तरीके से भी दोस्तों आप यहाँ पे color grading जो है वो कर सकते हो तो दोस्तों अगर आप अपनी video के अंदर voice over करना चाहते हो तो simple सा आपने project ready कर लेना है project ready करने के बाद मैंने आपको बताया है कि file कहां से add करनी है यहां से आप file को add कर सकते हो जो भी photo वगर वीडियो अगर आपने add करनी है तो यहां से कर सकते हो अगर आप नहीं करना चाहते हैं पहले वोईस ओवर करना चाहते हैं तो सिंपल सा आपने रिकोर्डिंग वाला इकोन पर के लिए अभय करना चाहते हैं नहीं कर अब हुआरां ब雲APUST करना खिय दुलिक क आपकोन करना चाहते हैं नहीं। तो इस तरीके से दोस्तों आपके यहां पर वोईस रिकोर्डिंग होना शुरू हो जाएगी आप इस तरीके से वोईस ओवर यहां पर कर सकते हैं मैं आपको एक पर प्ले करके दिखाता हूँ तो दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल आभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल से जल दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यहां पर आपको इस तरीके से दोस्तों आप यहां पर वोईस ओवर कर सकते हो आपका ओडियो साथ की साथ चलता रहेगा और साथ की साथ यह जो स्क्रीन यह भी चलती रहेगी इसे देखके आप अपना वोईस ओवर जो है वो कर सकते हो voiceover complete करने के बाद आप चाहते हो कि यार मैं music लगाना चाहता हूँ अपने background के अंदर या फिर कोई भी real बगारा बनाने के बाद या कुछ भी बनाने के बाद आपना music लगाना चाहते हो तो आपने simple सा music वाले audio वाले icon पे click करना है और नीचे जाना यहां पे folder वाला icon मिलेगा और यहां पे sound ले लेना है कोई भी for example मैं यह लगे लेता हूँ पिंजाबी song मैं आपको प्लेकर करता हूँ थोड़ा सा क्योंकि non copyright नहीं है copyright आ सकता है कर समने बठाला देक्वरा यह इस तरीके से हैं आप चाहते हूँ कि यह इसकी आ्वाज जढ़ा है तो आपने simple सा audio पे click करना है और यह यह यहां पे speaker देख रहे हूँं इस पे click करना है इस पर किरे करके आप जेप आपकि आपके आपकि AO 뒤에 आउए लो जाजा कर piss के और उसके साँ फीकहिए न अगर आप बेंडर लगा रहे रहे तो आप एपनी वयूम वाली वास को कम कर developed और audio लिवाज को ज़्यादा कर लेना मैं आपको दिखा जाता हूं इसको हम कम कर लेते हो और आप लेकर के दिखाता हूं तो दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी दख सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरीके से आपकी जो वोईस है वो उपर आजाएगी और बैगरांड साउंड जो है वो नीचे आजाएगा इस तरीके से आप कर सकते हो अगर आप चाहते हो कि नहीं यार मैं वोईस ओवर न ठीक है जी अगर आप चाहते हो किश्सी बर करना के और यहां प्लर कलीक करता है वह यहां प्लर मिल जाएगा और देख सकते हो यहाँ पे मेरा face जो है वो blur होने लग रहा है अगर आपको चाहिए भी बिल्कुल जमी blur तो आप यह भी तो आप यह भी कर सकते हो back जाओंगे तो यहाँ पे setting option आएगा यहाँ पे setting में जाके से इस तरीके से करोंगे यह ज्यादा blur हो जाएगा ऐसे same procedure आप दूसरे में भी कर सकते हो यह देखो यह ज़्यादा blur हो चुका है तो इस तरीके से दोस्तो आप यहाँ पे blur effect जो है वो लगा सकते हो अगर आप चाहते हो कि कोई हो और ज़्यादा effect लगाना है कोई हो आप यहाँ पे effect में जाए यहाँ पे आप download करने अगर आपके पास नहीं है आपको यहाँ पे सारे तरह के effect जो है वो मिल जाएंगे यह आप देख सकते हो सभी की सभी तरह की effect यहाँ पे है blur वाले में जाओंगे तो blur effect मिल जाएंगे color वाले में जाओंगे तो इस तरीके से दोस्तों आप यहां पे अपने वीडियो के अकोडिंग जो है वह ले सकते हो कुछ भी यहां पे आप बना सकते हो अगर दोस्तों आप अपनी वीडियो के अंदर श्टिकर वगर एड़ करना चाहते हो लाइक थम या फिर सब्सक्राइब फॉलो वाले ऐसा कुछ करना चाहते हो तो सिंपल सा आपने यहां पर कलिक करना है यहां पर आपको श्टिकर मिल जाएंगे नहीं है तो आपने सिंपल स आपको यहां पर करके जगा जाता हूं जैसे कि मुवी में आप मिल जाएगा वर्काउट के मिल जाएंगे मैंने जो डाउंलोड की हुए है इस सारे के सारे यहां पर मिल जाएंगे और यह किटी पार्टी जो शुरी किटी कैट वाले 3D तो यहां पर आप जाओंगे तो यहां से डाउंलोड करने बिजनेस लेटेड आपको यहां पर मिल जाएंगे मैंनी वगरा के यह डाउंलोड मैंने कर लिए तो यह सारे के सारे दोस्तों आप यहां से डाउंलोड कर सकते हो only for premium user अगर premium user नहीं है आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं आप मेरा यह वाला अगर आप चाहते हो कि यहां पर आप अपनी वीडियो के अंदर टेक्स वगरा लिखो या कुछ लिखना चाहते हो तो सिंपल सा आपने करना क्या है यहां पर करना है और टेक्स्ट पर क्लिक करना है टेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहां पर मैं लिख देता हूं कुछ भ और ऐसा मैंने लिख दिया और यहां पे आप ने कर दिया आप चाहते हो कि यहां पे मैंने color change करना है तो यहां पे आप white वाला icon देख रहे होंगे इस पे आपने click करना है और यहां पे आप कोई भी color से लगो green, red, black, black अच्छा लगेगा और यह मैंने कर लिया लेकिन यहां पे देख सकते हो कि यह थोड़ा सा पतला सा है तो यहां पे अगर आप इसका font change करना चाहते हो तो simply आपने करना क्या है यह यह वाला देख रहे होंगे आप बड़ा और चोटा यह इस पे आपने click करना है यहां पे आपको काफी तरह के font मिल जाएंगे अगर नहीं है तो simply यहां से आपने download कर लेना है तो यहां पे काफी stylish fonts जो हैं आपको मिल जाएंगे आप कोई भी choose कर सकते हो जैसे कि मेरा favorite यह है यह मैंने choose किया तो यह देख सकते हो please like my video तो भाही like भी कर देना यहां पे हम लगा लेते हैं जैसा भी आपको step लगे वहां पे लगा सकते हो तो मैं अगर आप यहां पे चाहते हो कि नहीं एकदम से नहीं आना चाहिए कुछ घूम फिराके या animation वगरा create होके आना चाहिए तो simple सा आपने करना क्या है इसके उपर क्लिक करना है और यहाँ पर in animation में जाना है in animation का मतलब क्या है जब यह start होगा तब क्या होना चाहिए तब यह क्या होना चाहिए यहाँ पर इस तरीके से आना चाहिए या फिर इस तरीके से आना चाहिए या right से आना चाहिए यह left से आना चाहिए left से अच्छा लग रहा है तो इस तरीके से यहाँ पर animation आप select कर ले न और मैं प्लेगर के दिखाता हूँ यह right से आ गया उसके बाद जब यह खतम होगा तो क्या होगा एकदम से चला गया तो यहाँ पर आप out animation खतम होगा तो क्या होगा तो यहाँ पर क्या होना चाहिए यह right में ही चला जाना चाहिए तो देखो अभी play किया है मैंने right से यह आया और उसके बाद यह right में ही चला गया इस तरीके से आप यहाँ पर animation create कर सकते हो चलो यह ते हम मानगे लेकिन बीच में हम चाहते है कि कुछ और भी होना चाहिए तो यहाँ पर आगया our animation तो यहाँ पर आप क्लिक करोंगे तो क्या होना चाहिए इस तरीके से होना चाहिए या ऐसा होना चाहिए आप अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी चीज जो है use कर सकते हो यह देखो इस तरीके से आप अपने वीडियो के कोडिंग जो है यह बना सकते हो इंट्रो वगरा भी बना सकते हो आप सो उसके बाद दूस्तों अगर आप चाहते हो कि मेरी वीडियो के अंदर मैं कुछ समझा रहा हूँ तो यहाँ पर वो तुके वगरा उप्र मैं कह सकता कुछ arrow वगरा आजाएं कि जहां पर मैंटस कर रहा हूँ वहाँ पर ऐरो आजाएं तो यह चीज़ें मैं करता है रहता हूँ आपने देखा ही वोगा मेरी वीडियो में अगर नहीं देखा तो देख लेना तो आपने करना क्या है simpli मैं आपको दिखा दूघता हूँ simply आपने यहांपे layer پे click करना है और यहांपे handwriting में जाना है handwriting में जाने के बद यह Pencil वाले icon पे click करना है और यहाँपे यह arrow आचुका है इस पे click करना है for example मैं यहाँपे दखाना जाता हूं कि ये download करना है मैंने sorry ये बड़ा है काफी यहां पे आप click करेंगे तो यहां पे हम चोटा कर लिया है इसके और इसका color जो हम चोटा कर लिए है red यहाँ से आप देखो यह हो चुका हो चोटा और यहाँ पे मैं इसको इसके बराबर कर लेता हूँ अब ही मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ क्या होगा यह मैंने प्ले किया यह एकदम से आगया आप चाहते हो कि यह एकदम से नहीं आए यह एनिमिनेशन क्रेट करके आए तो simply यह पहले वले एक उन पर अपने क्लिक करना है और यहाँ पर क्या लिखा हूँ है तो इस तरीके से चला जाएगा तो प्ले किया मैंने यह देख सकते हो आप और इसी तरीके से ब्याक चला जाएगा उसके बाद दोस्तों आप चाहते हो कि कोई एक वीडियो के अंदर में या फिर कोई भी एक वीडियो आपको पसंद आई उसके अंदर आप फोटो लेना चाहते हूँ या फिर इमान लो कि ये वाली चीज है इसका मैं screenshot चाहता हूँ तो आपने करना क्या होगा simple सा ये देख रहे होंगे इस पर आपने क्लिक करना है इस पर क्लिक करूँगे तो capture and save पर क्लिक करूँगे ये क्या होगा automatic आपकी इस वीडियो का फोटो जो है वो ले लेगा इस तरीके से आप अलग लग एंगल की चीजों का फोटो ले सकते हो जैसे कि मैंने मेरे को ये वाला इसारा अच्छा लगा तो यहाँ पर मैं इसका फोटो ले लेता हूँ और ये मेरे ये गैलरी के अंदर यहाँ पर से भी हो गया उसके बाद दोस्तों आप सोच रहे हो की यार वीडियो हो चुकी है बहुत ही ज़ादा मालू की मैंने यहाँ पर इतनी एडिटिंग कर दी मैं आपको एक बर करके दिखाता हूँ वटाफट से और यहाँ पर बहुत ज़ादा एडिटिंग हो चुकी है आपको पता ही लग रहा कौन सी लेर कहाँ पर है आप बहुत ही हाई लेवल पर चले गए है और आपको पता ही लग रहा है काफी देखो इतनी सारी लेर जो है वो हो चुकी है यहां पर और कर लेते हैं हम create इसको duplicate कर लेता हूं मैं यह इतनी सारी layer हो चुकी है मेरे को पते ही लग रहा कहा है क्या नहीं तो यहां पर आप simply एक option का use कर सकते हो इस वाले का इस पर आपको लिक करेंगे तो क्या होगा आपको सारी की सारी layer जो है वो मिल जाएगा आपका ओठी और आपको वीडियो में भी पता लग रहा कि क्या हो रहा है क्या नहीं और यहां से आप दोस्तों इसको edit कर सकते हो आगे पीछे कर सकते हो जो आप करना चाते हो आप यहां से कर सकते हो तो दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आप अपने background को change करना है तो आपने करना कहा है simply कोई भी एक background को ले लेना है यहीं से media से जाके उसके बाद दोस्तों अपने layer पे click करना है और यहाँ पे media पे जाना है media पे जाने के बाद दोस्तों आपने वो video ले लेना है जिससे का आपने background चेंज करना है तो यहाँ पे दोस्तों आपने सिर्फ एक चीज का दिया लखना है कि आप उसी वीडियो का background चेंज कर सकते हैं जिसमें आप chroma key का यूज कर रहे हैं कहने का मतलब यह है कि जिसमें आपका background सिर्फ एक color का है वो चाहिए लाल हो चाहिए वो काला हो जैसे इस बहिया नहीं green color यहाँ पे यूज किया हुआ है पीछे तो यहाँ पे आप भी ऐसे ही कर सकते हो आप हारे परदे के आगे खड़े हो के वीडियो मनाओ और उसके बाद वीडियो यहाँ पे एड़ कर लो और वीडियो के उपर क्लिक करो और यहाँ पे chroma की पे जाओ और इसे enable कर दो भाई साब का background change हो चुका है इस तरीके से आप भी अपने वीडियो का background जो है वो change कर सकते हो अगर आप इसे आप लगातार change करना चाहते हो तो आप इसे लगातार भी change कर सकते हो simply आपने करना क्या है इसे हम कर देते हैं delete और यहाँ पे medium में जाते हैं दूसरा background ले लेते हैं अंधेरे बाला और दुआरा फिर medium में जाते हैं दो-चार background जो हैं हम ले लेते हैं तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं कि भीया का जो है वो background change हो रहा है और वो भी automatic तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपना background change कर सकते हैं chroma key का यूज कर सकते हैं फॉर एक्जंपल दोस्तों हमारी वीडियो हो चुकी है ready अब आप इसे save करना चाते हो अपनी गैलरी के अंदर तो उसे कैसे करना है simply आपने share के icon पे क्लिक करने के बाद यहां पर आ जाएगा export का option यहां पर आप अपनी वीडियो को इस तरीके से save कर सकते हो लेकिन यहां पर आप चाते हो कम MB के अंदर अच्छी quality के अंदर save करना तो simply आपने यहां पर इसे कर देना है high quality में तो मेरा 4K यूज़ कर रहूंगा मैं 4K में export करता है मेरा device और यहां पर हम frame कर rate कर देते हैं 60 और यहां पर आप अगर इसकी MB बढ़ाएना चाहें तो बढ़ा सकते हो और इसे कम करेंगे तो आपका यहां पर 423 MB का बनेगा वीडियो अगर मैं इसको बढ़ा देता हूं तो यह 2 GB का बनेगा इस तरीके से इसको थोड़ा सा कम करके कम MB के अंदर अच्छी quality के अंदर वीडियो export कर सकते हैं आपका यह वीडियो gallery के अंदर जो है save हो जाएगा